नमस्कार मित्रों, मैं हूँ Dr. hariniwas, चैनल है sanskrit sahitya evam sanskriti और आप आनंद ले रहे हैं हितोपदेश का। बड़ा ही सुंदर कसा प्रसंग चल रहा है। स्तब्ध कर्ण, जो पिंगलक नाम के सिंह का, जो जंगल का राजा है, उसका भाई है, उसने बड़ा राजनीतिक ज्ञान पिंगलक को सुनाया, समझाया। तब पिंगलक ने ये कहा कि भाई पता तो ये सब मुझे भी है, लेकिन क्या करें, वो करटक और दमनक जो हैं वो दोनों अब मेरे कहने में ही नहीं है, वो मेरी बात ही नहीं मानते हैं। तब स्तब्ध कर्ण कहता है कि भाई ये तो बहुत गलत बात है, मतलब आपने जिनको मंत्री बनाया है वो घोटाला कर रहे हो तो कर रहे हो, उसके ऊपर से अगर वो आपकी बात नहीं मानते हैं तो सर्वथा सर्वम अनुचितम एतत्, तो ये तो सब कुछ बिल्कुल ही गलत है। आज्ञा भंग करान राजा ना क्षमेत स्वसुतानपि। राजा के लिए ये जरूरी है कि उसकी आज्ञा का उल्लंघन अगर उसकी अपनी संतान कर रही हो तो उसको भी क्षमा नहीं करना चाहिए। देखिए बड़ी महत्वपूर्ण बात है। पुत्रात शिष्यात पराजयम इच्छेत, पुत्र और शिष्य से हारना अच्छा लगता है, लेकिन अगर वो आपसे श्रेष्ठ बन रहे हैं तो, लेकिन आपका पुत्र अगर आपकी आज्ञा का पालन नहीं कर रहा है और गलत रास्ते पे चल रहा है तो राजा को आज्ञा का उल्लंघन करने पे अपने पुत्र को भी क्षमा नहीं करना चाहिए। विशेषः को नु राज्ञश्च राज्ञश्चित्रगतस्य च, नहीं तो एक चित्र में छपा हुआ राजा और ऐसा राजा जिसकी आज्ञा का कोई पालन ना करता हो, दोनों के बीच में अंतर क्या है? यानी फिर तो वो राजा राजा नहीं रह जाएगा, जैसे चित्र में छपा हुआ राजा है इसी प्रकार का है। आप देख लीजिए, हैं? थोड़ा सा पुरानी बात याद करें तो मनमोहन सिंह जी जब हमारे भारतवर्ष के प्रधानमंत्री हुआ करते थे, वो अगर कोई निर्णय लेते थे तो निर्णय सर्वमान्य हो जाएगा ये जरूरी नहीं था। उनके द्वारा लिए गए निर्णयों को फाड़ के भी फेंका गया है। तो तात्पर्य यह है कि राजा की जो गरिमा होनी चाहिए, अगर वो गरिमा नहीं रहती है तो फिर वो राजा राजा नहीं है, वो तो एक चित्र में बने हुए राजा की समान है। स्तब्धस्य नश्यति यशो विषमस्य मैत्री, स्तब्धस्य नश्यति यशो विषमस्य मैत्री, नष्टेन्द्रियस्य कुल अर्थ परस्य धर्मः, विद्याफलं व्यसनिनः कृपणस्य सौख्यम राज्यम प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य।
श्लोक की तरह इसको बोल लिया, लेकिन अगर इसको गाते नहीं है तो इसका आनंद नहीं आता है। तो चलिए इसी श्लोक को जरा गाने की कोशिश करते हैं। स्तब्धस्य नश्यति यशो विषमस्य मैत्री नष्टेन्द्रियस्य कुल अर्थपरस्य धर्मः। विद्याफलं व्यसनिनः कृपणस्य सौख्यं राज्यं प्रमत्त सचिव से नराधिपस्य। भैया, जो मनुष्य निष्क्रिय हो जाता है, स्तब्ध हो जाता है, नश्यति यशो, उसका यश जो है वो नष्ट हो जाया करता है। अरे भाई, मार्केट में अगर बोलते रहेंगे तो ही आपका माल बिकेगा। आप कुछ ना कुछ कहते रहेंगे, ये राजनीति का भी नियम है और ये समाज का भी नियम है। अगर आप बिल्कुल निष्क्रिय हो जाएँगे तो आपका नाम जो है वो लोग याद नहीं रखेंगे, भूल जाएँगे। इसलिए आपको निष्क्रिय नहीं होना है, आपको कार्य करते रहना है। आप कार्य करें ना करें, आपको बोलते रहना है। निष्क्रियता नहीं चाहिए, स्तब्धता नहीं चाहिए, चंचलता चाहिए। विषमस्य मैत्री, और जो व्यक्ति विषम होता है, यानी जिसका मन बड़ा चंचल होता है, ऐसे व्यक्ति की मित्रता बड़ी जल्दी समाप्त हो जाती है। देखिए, मित्रता के लिए तो दृढ़ता आवश्यक है। अगर आप अपने सिद्धांतों पे दृढ़ नहीं रहते हैं तो जिसके साथ आपने मित्रता की है उसके साथ भी धोखा हो जाएगा। तो जो विषम लोग होते हैं उनकी मित्रता नष्ट हो जाती है। नष्टेन्द्रियस्य कुलम, जिसका अपनी इंद्रियों पे वश ना हो उसके कुल का नाश हो जाता है। इंद्रियों पे काबू नहीं रखेंगे तो कुल समाप्त हो जाएगा। आप किसी ऐरे गहरे के साथ जाके संबंध बना के आ जाएँगे, हो सकता है वो स्त्री आपके संतान की माता बन जाए। अब वो जिस कुल में, जिस परंपरा में, जिस घर में, जिस जगह पे होगी, उस प्रकार के संस्कार दे करके तो आपकी कुल का धर्म तो नष्ट होना ही होना है। इंद्रियों पे अगर आप वश नहीं रखते हैं तो आपकी कुल का जो कुलीनता है वो समाप्त हो जाएगी भैया। और जो धन के लालचू होते हैं उनका धर्म नष्ट हो जाता है। जो अर्थ पर होते हैं, जो पैसे को ही सब कुछ मानते हैं, उनका धर्म नष्ट हो जाया करता है। और जो व्यसन वाले होते हैं उनको विद्या नहीं मिला करती है।
क्योंकि विद्या के लिए संपूर्ण निष्ठा चाहिए, और आप व्यसन में होंगे तो आपकी निष्ठा तो व्यसन के प्रति होगी। अगर आपको झूठ बोलने की आदत पड़ गई है, अगर आपको जुआ खेलने की आदत पड़ गई है, अगर आपको जो भी व्यसन लग जाएगा, उस व्यसन के चक्कर में आप विद्या को भूल जाएँगे, फिर विद्या का फल नहीं मिल सकता। और जो कंजूस होता है, जो कृपण होता है, उसको कभी सुख नहीं मिल सकता है। कृपण व्यक्ति को कभी सौख्य की प्राप्ति नहीं हो सकती, उसको सुख नहीं मिल सकता है, क्योंकि सुख का एक सबसे बड़ा साधन जो है धन है। और कृपण के पास से चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, दस पैसे खर्च नहीं होने चाहिए, चाहे चाहिए तो आप हमारे शरीर की खाल निकाल लो, ये उनका स्वभाव। तो सुख तो कहाँ से मिलेगा? ऐसे लोगों की बड़ी ही विडंबना होती है। देखिए, वो स्वयं तो पैसा खर्च नहीं कर सकते हैं, लेकिन उनके पैसे को कोई दूसरा भी खर्च नहीं कर सकता है कि दूसरा पैसा खर्च करे उनको सुखी बना दे, वो भी नहीं कर सकता। यहाँ तक कि किसी और का पैसा भी खर्च हो रहा हो तो भी उसको ये लगता है ये इतना यहाँ बर्बाद कर रहा है, इससे अच्छा तो मुझे दे देता, तो उसमें भी उसको सुख नहीं मिलता है, वहाँ भी वो दुखी ही बना रहता है। ऐसे ही जिस राजा के मंत्री जो हैं प्रमत्त होते हैं, उसका कहना नहीं मानते हैं, हैं? अपनी मस्ती में रहते हैं, प्रमत्त सचिवस्य राज्यम विनश्यति, उस राजा का राज्य समाप्त हो जाता है। ऐसा राजा कभी भी सत्ताधीश बन के नहीं रह सकता है जिसके मंत्री प्रमत्त हों। तस्करेभ्यो नियुक्तेभ्यः शत्रुभ्यो नृपवल्लभात् नृपतिर निज लोभाच प्रजा रक्षेत पिवेत ही। भाई, तस्करेभ्यो चोरों से, नियुक्तेभ्यो अपने सेवकों से, शत्रुभ्यो शत्रुओं से, नृपवल्लभात राजा के जो परम प्रिय लोग हों ऐसों से, नृपति निर्ज लोभात और राजा को खुद को जिन चीजों का लोभ हो लालच हो उनसे प्रजा रक्षित। ये राजा की जवाबदारी है कि इन सब चीजों से प्रजा की रक्षा करे। देखिए, बड़ी सुंदर बात कही है। चोरों से प्रजा की रक्षा करना, इसको तो राजा अपना धर्म मानता है, लेकिन जिनको आईएएस ऑफिसर बना के, आईपीएस ऑफिसर बना के खुद नियुक्त किया है, भैया उनसे भी प्रजा की रक्षा की जरूरत है। तब भी थी, आज भी है। इसलिए मैं कहता हूँ कि ये कालातीत रचनाएँ होती हैं। यहाँ जो बात कही गई वो किसी विशिष्ट काल, देश और समय के अनुसार नहीं है। ये तो हर समय, हर देश और हर काल में आप इनका मूल्यांकन करके देखिए, आपको लगेगा जैसे आज के लिए ये बात कही जा रही है।
तो जिनकी आपने नियुक्ति की है, ऐसे लोगों से भी प्रजा की रक्षा करनी होती है। शत्रुओं से तो प्रजा की रक्षा करनी ही होती है, लेकिन अपने प्रिय मंत्रियों से भी प्रजा की रक्षा करनी होती है। जोड़ी बनाइए। चोरों से तो रक्षा करनी होती है, लेकिन चोर पकड़ने के लिए जो आपने पुलिस वाले नियुक्त किए हैं ना, उनसे भी रक्षा करनी होती है। आपको दुश्मनों से तो अपनी प्रजा की रक्षा करनी होती है, लेकिन जो आपके बड़े प्रिय मंत्री होते हैं, उनसे भी प्रजा की रक्षा करनी होती है। भैया, इन सबसे तो प्रजा की रक्षा करनी होती है, लेकिन राजा के जो अपने लोभ हैं, अपने लालच हैं, राजा के जो अपने निजी स्वार्थ हैं, उन स्वार्थों से भी प्रजा की रक्षा करनी होती है। ये राजा की जवाबदारी है। पिता वही, जैसे एक पिता हर तरीके से अपने संतान का ख्याल रखता है, उसकी रक्षा करता है, इसी प्रकार से राजा को भी एक पिता के समान इन सब चीजों से अपने प्रजा की रक्षा करनी चाहिए। भ्राता सर्वथा अस्मद वचनम क्रियता। और स्तब्ध कर्ण कहता है, इसलिए अब आप बिल्कुल जो मैं कह रहा हूं मेरी बात आप मानो। व्यवहारो अपि अस्माभिकृत एव, जो करना है हमें वो व्यवहार भी हमने कर ही लिया है। ऐसा नहीं है कि अभी उनकी कोई परीक्षा लेने की जरूरत है या एक बार और उनको कोई मौका देने की जरूरत है। अब तो हर तरीके से, सब तरीके से पता चल गया है कि वो लोग कैसे हैं। अयम संजीव का, ये आपका मित्र जो संजीवक है, बैल है, सस्य भक्ष को, ये मांस भक्षी नहीं है, इसको आप अर्थाधिकारी नियुज्यताम, आप इसको अर्थ का अधिकारी बना दीजिए। यानी आप जो शिकार करके लाएँगे, आप जो कमा के लेके आएँगे, उसकी सुरक्षा की जवाबदारी इसको सौंप दीजिए। कितनी सुंदर बात है। ये मांसाहारी नहीं है तो ये तो मांस आपका खाएगा नहीं। तो जिसके लिए जो चीज वर्जित है, जिस चीज को जो व्यक्ति उपयोग में नहीं ला सकता है, आप उसकी नियुक्ति कीजिए ना उस स्थान पे। किसी को भी मुख्यमंत्री बना लीजिए, उसके अपने कोई ना कोई सगे संबंधी होंगे। अरे मायावती ने विवाह नहीं किया होगा तो उसके भाई का तो बेटा होगा, हैं? नहीं ममता बनर्जी ने विवाह किया होगा तो उनका भी कोई सगा संबंधी तो होगा। लेकिन जो वैरागी बाबा हो गया है आदित्यनाथ जैसे को जब आप बना देंगे मुख्यमंत्री, तो खुद का तो कुछ हुआ ही नहीं है, लेकिन उन्होंने तो सबका परित्याग भी कर दिया ना घर परिवार वालों का, तो फिर तो चलेगा, ठीक है, वो किसी के लिए कुछ नहीं करने बैठेगा। तो जब भी आप किसी अधिकार पे किसी की नियुक्ति करते हैं, अगर आपको ऐसा कोई पात्र मिल जाए तो आप ये मान लीजिएगा कि वो सुपात्र है, कि जिस चीज की सुरक्षा की जवाबदारी आप उसको सौंप रहे हैं वो उसके काम की ना हो। यहां पिंगलक से उसका भाई स्तब्ध कर्ण ये कहता है, ये जो आपका मित्र संजीवक है, ये तो घास खाने वाला है। आप मांस की सुरक्षा की जवाबदारी इसको सौंप दो। एतद वचनात् तथा अनुष्ठिते सती। अब जैसे ये बात भाई ने कही तो पिंगलक को ये बात बिल्कुल सही लगी कि वाह, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। तो तुरंत ही उसने ये काम कर दिया। मतलब जब कोई सही रास्ता मिल जाए तो देर नहीं करना चाहिए। पिंगलक ने तुरंत ही ये काम कर दिया। तदारभ्य पिंगलक संजीवक हो सर्वबंधु परित्यागे ने महता स्नेह ने कालोवती वर्तते। अब तो दोनों परम मित्र हो गए, क्योंकि पिंगलक अगर शिकार करके लाता है तो जितना वो खाता है, उसके बाद जो बच गया, वो एकदम सुरक्षित है। यानी दूसरे दिन फिर अगर उसको खाना है तो ये ज़रूरी नहीं है कि दूसरे दिन फिर वो शिकार करने जाएगा या कोई आ गया तो ये ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए वो कमाने जाएगा तभी उसको खिला पाएगा। अब उसका धन बड़ा सुरक्षित रहने लग गया। अब जब वो सुरक्षित रहने लग गया तो वो सुखी रहने लग गया। तो संजीवक और उन दोनों की मित्रता बड़ी प्रगाढ़ हो गई। अब तो दूसरे बंधु बांधव किसी की कोई ज़रूरत ही नहीं है। एक मांसभक्षी जो घास खाने वाला है, उसको उसकी संपत्ति से कोई लेना देना नहीं है। और एक घास खाने वाला जो मांस खाने वाला है, उसको उसकी संपत्ति से कोई लेने देना नहीं है। तो इन दोनों की मित्रता बड़ी ही प्रगाढ़ हो गई। अब स्थिति यहाँ तक आ गई, कालो अतिवर्तते, ऐसे समय व्यतीत होने लग गया। अति स्नेह ने महता स्नेह ने अत्यधिक स्नेह के साथ। ततो अनुजीविना अपि आहार दाने शैथिल्य दर्शनात् दमनक करकटयो वन्योन्यम चिंतित अब स्थिति ऐसी आई कि पहले तो राजा शिकार करके लाता था, स्वयं खाता था, बाकी खा पी लो, मज़ा कर लो। लेकिन अब तो दमनक और करटक को कभी मिलता है, कभी नहीं मिलता है। कभी उनको अपने आप शिकार के लिए जाना पड़े। अब जिनको मुफ़्त का खाने की आदत पड़ जाए, उन्हें ये सब चीज़ें बर्दाश्त नहीं होती हैं। तो दमनक करटक को तो बिल्कुल आदत ये पड़ गई थी अभी तक कि राजा ने कमाया और हमने खाया। ये तो मुफ़्त के खाने वाले लोग थे। अब इनको बड़ी परेशानी होने लग गई, क्योंकि नित्य प्रति जितना चाहिए उतना तो भोजन नहीं मिलता है। ऊपर से जो मनमानियाँ थी वो भी सब बंद हो गई हैं। तब एक दूसरे के साथ ये विचार करने लगे। तदाह दमनक कर, करटकम। तब दमनक करटक से कहता है, मित्र किम कर्तव्यम? मित्र क्या करें? आत्मकृतो अयम दोष। ये तो हमारे ही कर्मों का दोष है। स्वयं कृतेपि दोषे परिदेवनम अपि अनुचितम। और व्यक्ति अपने किए हुए कर्मों का ही फल जब भोग रहा होता है तो फिर उसको रोना नहीं चाहिए। व्यक्ति स्वयं कर्म करता है, अभी मेरी बात चल रही थी, अपने बच्चों के साथ एक दिन चर्चा कर रहा था, तो बात ये निकली कि भाग्य जो है वो हमारे वश में नहीं है। मतलब उनका ये मानना था कि भाग्य में जो लिखा होता है वो होता है और भाग्य हमारे वश में नहीं है। मैं कहा नहीं, आपके भाग्य की रचना तो आप ही करते हो। लोग बाग कर्म को और भाग्य को अलग अलग देखते हैं। वो ये समझते हैं कि जो मुझे मिल रहा है मेरे कर्मों के फल की वजह से मिल रहा है, और जो नहीं मिल रहा वो भाग्य में नहीं लिखा इसलिए नहीं मिल रहा है। अरे भैया, अगर आप ये मान रहे हो कि जो आपको मिल रहा है वो आपके कर्मों की वजह से मिल रहा है, तो जो आपको नहीं मिल रहा है वो भी आपके कर्मों का ही फल है। अगर आप ये मान रहे हो कि जो आपको नहीं मिल रहा वो आपके भाग्य की वजह से नहीं मिल रहा है, तो जो मिल रहा है वो भी आपके भाग्य की वजह से ही मिल रहा है। ये समझना चाहिए। अब हमारे अपने ही कर्म हैं जिसकी वजह से आज हमारी ये स्थिति हुई है। और फिर कहता स्वर्ण रेखाम अहम स्पृष्टा, स्वर्ण रेखाम अहम स्पृष्ट्वा बद्ध्वा आत्मानं च दूतिका आदि सुश्च मणिम साधु स्वदोषा दुखिता इमे। यहाँ पे दो तीन पात्रों की कथा एक साथ दमनक इस श्लोक के द्वारा अपने सम्मुख प्रस्तुत करना चाहता है। चलिए, कर्टक कहता है कि ये कथा क्या है, तो ये कथा हम अगले वीडियो में सुनेंगे। बड़ी ही सुंदर कथा है, ध्यान रखिएगा और प्रेम से सुनिएगा। आप सुन रहे हैं हितोपदेश, मैं हूं डॉक्टर hariniwas। बहुत बहुत धन्यवाद।